धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं akram raees khan. ये तो आप सब लोग जानते ही हैं कि जो नए नवेले मंत्री बनाए गए हैं, जिनके बारे में डंका पीटा गया है कि 22 ओबीसी मंत्री बना दिए गए हैं और इसके अलावा एससी एसटी से जुड़े हुए 12 मंत्री बना दिए गए, यानी कि कुल मिला के जो नए 43 मंत्री बनाए गए हैं उनको जिम्मेदारी दी गई है कि वो अपने अपने क्षेत्रों के अंदर जाएँ, जहाँ जहाँ से वो ताल्लुक़ रखते हैं, अपने स्थानीय सांसद विधायक को साथ में रखें और लोगों के पास जाकर जन आशीर्वाद लें, लोगों के पास जाकर जन आशीर्वाद दें। आप समझ गए होंगे मैं जन आशीर्वाद यात्रा की बात कर रहा हूं, लेकिन इस जन आशीर्वाद यात्रा में अपनी उपस्थिति दिखाने के लिए मंत्री महोदय किस किस तरह के काम कर रहे हैं ये आपके सामने भोंपू मीडिया और उसके दलाल चाटुकार नहीं रख पा रहे हैं। एक ऐसी तस्वीर कर्नाटक से निकाल कर आपके लिए हम लाए हैं जिसे देखकर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि ये काम तो यही कर सकते हैं, यानी कि ये हैं तो मुमकिन है, इनके रहते सब कुछ हो सकता है। आप कल्पना करिए, एक परिवार के दरवाजे पर मंत्री अपने लाव लश्कर के साथ पहुंच जाए और उस परिवार को कहे कि तुम्हारा बेटा शहीद हो गया है सेना में, हम दुख व्यक्त करने आए हैं, तुम्हें सांत्वना देने आए हैं, तुम्हें एक सरकारी नौकरी दी जाएगी, तुम्हें जो है ज़मीन दी जाएगी सरकार की तरफ से। तो ये सुनते ही उस परिवार पर कैसी गुजरती होगी जिनका बच्चा अभी ज़िंदा है और जम्मू कश्मीर में काम कर रहा है। उनके पैरों से ज़मीन निकल जाती है। हैरान परेशान परिवार के लोग अपने बच्चे को फ़ोन मिलाते हैं तो वीडियो कॉल पर वो उनसे बात करता है, जिसके बाद मंत्री महोदय अपनी बेशर्मी से उतारने के लिए कहते हैं हम तो आपका सम्मान करने आए थे। तो पहला सवाल ये जानकारी आपके सामने आने के बाद पैदा होना चाहिए कि घटना असल में कहाँ हुई है। दूसरे, इस घटना को लेकर किस तरीके की खामोशी देखी जा रही है। तो सबसे पहले घटना का जिक्र करते हैं कि आखिर घटना कहाँ हुई। पर मुझे लगता है उससे पहले आपके सामने एक दिलचस्प तस्वीर मैं और रखना चाहता हूँ। ये ट्विटर देखिए, यह है a narayanswamy का ट्विटर अकाउंट। आप देख रहे होंगे तमाम चीज़ें कन्नड़ में लिखी हैं, यानी कि वो कर्नाटक से आते हैं और उन्होंने स्थानीय भाषा में अपने ट्विटर को अपडेट कर रखा। अब आप एक बात बताइए, यही हरकत अगर कांग्रेस के दौर में या किसी और सरकार के दौर में कोई मंत्री कर देता, जो कि केंद्र सरकार का मंत्री है, केंद्र सरकार का राज्य मंत्री है, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता राज्य मंत्री a narayanswamy, तो केंद्रीय सरकार का जो मंत्री है, चाहे वो राज्य मंत्री हो चाहे वो कैबिनेट मंत्री हो, पूरे देश का मंत्री हुआ ना जी, तो उसे भाषा भी अपनी ट्विटर पे ऐसी इस्तेमाल करनी चाहिए ताकि तमाम लोग पढ़ सकें, चाहे वो हिंदी भाषी क्षेत्र के हों या गैर हिंदी भाषी क्षेत्र के हों। लेकिन वो यहाँ कन्नड़ में अपडेट कर रहा है, यानी कि वो अपने आप को स्थानीय दिखाए रखना चाहता है। ये वो बीजेपी है जो एक राष्ट्र एक निशान, एक राष्ट्र एक संविधान, एक राष्ट्र एक विधान, न जाने कैसे कैसे डायलॉग देती है, एक राष्ट्र एक भाषा, एक राष्ट्र एक पार्टी, एक राष्ट्र एक जो है पूरा टैक्स सिस्टम, एक राष्ट्र एक राशन कार्ड, ये तमाम। लेकिन इनके मंत्री महोदय जो हैं अपने ट्विटर अकाउंट को कन्नड़ में अपडेट कर रहे हैं। तो क्यों ना इनसे सवाल पूछा जाए, क्या भैया कर्नाटक सरकार के मंत्री हो क्या, स्थानीय मंत्री हो क्या? अगर एक बार को मान लीजिए कि राज्य सरकार के मंत्री होते और कन्नड़ में अपडेट कर रहे होते, हमें कोई ऐतराज़ नहीं है। केंद्र सरकार का मंत्री है, कन्नड़ में अपडेट कर रहा है, तो दिखाना बताना क्या चाह रहे हैं? या उससे कहा गया होगा भैया तू जा, तुझे ठेका नहीं है पूरे देश का, तू अपने वहाँ के लोगों को बता कि भाजपा ने तुझे मंत्री बना दिया है, तेरे लिए इतना सब कुछ कर दिया है, वहाँ के वोट ला निकाल के। लोकसभा चुनाव सामने आ रहा है 2024 का, तू छोड़, तू आके गैर हिंदी भाषी क्षेत्र का आदमी है, हिंदी भाषी क्षेत्र में अपने आप को दिखाने की कोशिश करेगा, तेरे कहने पे यहाँ कोई वोट नहीं दे रहा है। खैर ये उनका अंदरूनी मामला हो सकता है, लेकिन ये मुद्दा बड़ा है या नहीं, इस पर राय अपनी ज़रूर दीजिएगा। तो गाडग ज़िला है कर्नाटक का और वहाँ का मुलागुंड एक इलाका पड़ता है, वहाँ पे मंत्री महोदय स्थानीय विधायक के साथ पहुँचे हैं, स्थानीय विधायक भी साथ में है, ऐसा नहीं है कि गड़बड़ हो सकती है। और यहीं से बताया जा रहा है कि सांसद भी हैं। शिव कुमार उदासी के साथ वो पहुँच गए एक घर पर, और घर पे जाके जो मैंने बताया आपको उसी तरीके के जो है अपने व्यवहार, अपना स्वभाव, अपने जज्बात प्रकट करने लगे, जो भी आप कह सकते हैं, अपनी भावनाएं वहाँ पे जाके उन्होंने प्रकट करने की कोशिश की। मुझे बड़ा दुख है साहब, आपका बच्चा शहीद हो गया है पुणे में, लेकिन परिवार के लोगों ने कहा और वीडियो कॉल करके दिखाया कि हमारा बच्चा तो ज़िंदा है और जम्मू कश्मीर में ड्यूटी कर रहा है। जिसके बाद बताया जा रहा है कि मंत्री महोदय एम्बेरस से हो गया। हो जाता है ना आदमी खींच सी उतारने लग जाता है, तो क्या करे वो आपको बाद में बताऊंगा क्या करे, लेकिन ये घर किसका है वो जान लीजिए। रवि कुमार कट्टी कट्टी मनी का ये घर है और वो वर्तमान समय में जम्मू कश्मीर में तैनात हैं। गलती क्या हुई है अब वो जान लीजिए, फिर आपको बताएंगे आगे की कहानी। असल में एक साल पहले की बात है जब पुणे में जान गंवा दी थी एक जवान ने, उसका नाम था बसवराज हिरेमठ। बसवराज हिरेमठ के घर जाना था इनको, भाई वहाँ चलते हैं, ऐलान कर देंगे कि चलो नौकरी दे देने, ऐलान कर देंगे कि ज़मीन दिलवाएंगे आपको, ऐलान ही तो करते हैं, मिलता मुलाता कुछ है या नहीं है, इसको जांचने कौन जा रहा है। तो ये वहाँ जाना था उनको, लेकिन इनको ले गए लोग किसी और के दरवाजे पर और इन्होंने वहाँ जाके उस शख्स के परिवार से जो सेना में तैनात है जम्मू कश्मीर में, उसको कहा कि हम आपको नौकरी देंगे, आपको ज़मीन देंगे। यहाँ सवाल सबसे बड़ा ये पैदा होता है, ये वो सरकार है जो कहती है हमने तमाम बाधाएं ख़त्म कर दी हैं, अब अकरम खान जो है वो अकरम खान ही रहेगा, चाहे यहाँ रहे चाहे कर्नाटक में रहे। पहले लोग नाम बदल लेते थे, फलानी चीज़ बदल लेते थे, ये कर लेते थे, वो कर लेते थे, हमने तमाम चीज़ें ख़त्म कर दी हैं, अब कोई छुप नहीं सकता है, ये नहीं। तो क्या इस सरकार को या इससे जुड़े लोगों को इतनी भी तमीज़ नहीं है? क्योंकि कर्नाटक में भी आप जानते हैं बी एस येदियुरप्पा की सरकार है और यहाँ अभी वर्तमान समय में मुख्यमंत्री बदला गया है। भाई कर्नाटक में मुख्यमंत्री बदलना आसान, त्रिवेंद्र सिंह रावत को हटाओ, तीरथ सिंह रावत को ले आओ, तीरथ सिंह रावत को आओ, पुष्कर सिंह धामी को ले आओ। कर्नाटक में बी एस येदियुरप्पा को हटाओ, बसवराज गवई को ला के बैठा दो। लेकिन उत्तर प्रदेश में नहीं कर सकते, वहाँ पे आदित्यनाथ योगी हैं और आदित्यनाथ योगी को हिलाना भाजपा के लिए इतना आसान नहीं है। और वो सीएम भी कैसे बने थे ये भी एक लंबी कहानी है, खैर उसकी तरफ जाने की ज़रूरत नहीं है, रहते हैं इसी मुद्दे पर। बड़ा सवाल ये कि कर्नाटक में बीजेपी की सरकार, और बीजेपी अपने आप को बड़ी अपग्रेड पार्टी बताती है, तो ऐसा कैसे किया जा सकता है कि किसी जिंदा जवान के घर पे पहुंच जाएं और जाके उसके मरने की खबर उसके परिवार के लोगों को दें और कहें कि हम सांत्वना व्यक्त करने आए हैं, नौकरी देने आए हैं, ज़मीन देने आए हैं। ये क्या कहलाता है? क्या ये हड़बड़ी है, बौखलाहट है कि कहीं भी जाके आ, कुछ करना और फोटो खिंचवा लेना और अखबार में छपवाने जैसा मामला है? इस पर क्या गौर नहीं किया जाना चाहिए? और ये लापरवाही हुई तो क्या स्थानीय भाजपाइयों के खिलाफ कोई एक्शन लिया गया? ये भी हमारे पास अभी तक कोई जानकारी नहीं। भाई मान लेते हैं सांसद हैं, मंत्री हैं, इनको नहीं पता, ले आके खड़ा कर दिया इनको कहीं और पे, बाद में एम्बेरस हो गए, तो क्या ऐसी लापरवाही बरतने वाले भाजपाइयों पर कोई एक्शन लिया गया, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की गई? और अहम बात इसमें यह है कि जब मंत्री कहीं जाता है तो भाजपाइयों को छोड़ दीजिए, जो स्थानीय प्रशासन होता है वो भी जानता है मंत्री महोदय कहाँ जाएंगे, क्योंकि उसको एस्कॉर्ट करना होता है मंत्री को, आप जानते हैं पूरी सुरक्षा व्यवस्था का इंतजाम करना होता है। तो प्रशासन को भी तमीज़ होगी कि जा किसके घर रहे हैं और किस लिए जा रहे हैं, क्योंकि पूरा प्रोग्राम प्रशासन को बताया जाता है ताकि वो चाक चौबंद व्यवस्था करे सुरक्षा की। तो क्या उन प्रशासनिक अधिकारियों के खिलाफ कोई एक्शन लिया गया? कोई जानकारी हमारे पास नहीं है। खबर की बात करें तो पूरे मीडिया से ये खबर गायब है, इस मीडिया को कहीं इस खबर को कहीं दिखाया बताया नहीं जा रहा है, क्योंकि इससे किरकिरी होने के आसार ज़्यादा हैं, लेकिन ये खबर ज़रूर है तो हमने आपके सामने रखने की कोशिश की। आप बने रहिएगा धाकड़ खबर के साथ। फिलहाल कमेंट्स के रूप में आप लोग अपनी राय दे सकते हैं, खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए या उलझते मुद्दे लेकर मैं आपके सामने हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।